पुलिस के बच्चों को मत सताओ, ज्वाइनिंग दो, हरियाणा कांस्टेबल ज्वाइनिंग दो। पाँच अगस्त की पोस्ट है। फिर दुर्गा शक्ति का ये ये भी हमने ट्विटर कंपेन किया था और परमात्मा की दया से बहनों को ज्वाइनिंग मिल गई। अब हरियाणा पुलिस में लगभग सात हज़ार बच्चे हैं ना, क्योंकि वो आ, मतलब जब दुखी होता है बच्चा तो वो किसकी ओर देखता है, या तो घर वालों की ओर या अपने अध्यापक की ओर देखता है। बहुत ज़्यादा बच्चे जुड़े हुए। नमस्कार प्यारे बच्चों, इस टाइम जो सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है कि सीईटी क्वालीफाइंग नेचर का होना चाहिए। और जब हमने इस पर वीडियो बनाई थी ना, तो बहुत से कुछ ऐसे जो मैं तो किसी को कभी आज तक मैंने मेरी लाइफ में किसी को गाली नहीं दी है, तो कुछ लोग ऐसे भी थे वो कह रहे थे कि ये सभी टीचर को अपने कोर्स बेचने से मतलब है, इसलिए ये क्वालिफाइंग नेचर के लिए आवाज़ उठा रहे हैं और ये टॉपर के खिलाफ है। तो प्यारे बच्चों, मैं कभी टॉपर के खिलाफ नहीं रहा और मैं आप अपनी पोस्ट दिखाता हूँ। ये ट्विटर पर जीके भाई प्रदीप सर के नाम से मेरा ट्विटर पेज है, उस पर ये देखोगे 26 जून की पोस्ट है और उसमें भी मैंने ये कहा था सीईटी क्वालिफाइंग ओनली, मतलब इसमें चार गुना बुलाना गलत है। उस टाइम तो कोई एग्जाम भी नहीं हुआ था, लगभग ये चार महीने पहले की बात है, तब भी आवाज़ उठाई थी। जैसे राजेश जी ने रेड स्क्वायर मार्केट से मतलब क्या है पत्र भी भिजवाए थे क्वालिफाइंग, क्योंकि हम टॉपर के खिलाफ कैसे हो सकते हैं। अगर हम एग्जाम के बाद करते तो मान लेते टॉपर के खिलाफ है, लेकिन हमने तो मुहिम एग्जाम से पहले भी चलाई थी और बहुत से युवा इसमें साथ भी आए थे। और मैं टॉपर के कभी खिलाफ हो ही नहीं सकता, क्योंकि प्यारे बच्चों जो अभी चालीस नंबर लेकर अगर क्वालिफाइंग हो जाएगा ना, वो सेकंड एग्जाम कभी क्वालिफाई नहीं कर पाएगा। तो कभी भी कोई भी टीचर होता है ना, वो अपने स्टूडेंट की जॉब से जाना जाता है, तो वो कभी टॉपर के खिलाफ है नहीं हो सकता। इस मुहिम में ना बहुत से कल मैं मतलब बड़ी खुशी की बात है कि सभी यूट्यूबर जो अध्यापक है वो सभी एक मंच पर आए हैं और कल है ना साढ़े दस बजे रेड स्क्वायर मार्केट में ना डीसी को हमें ज्ञापन देंगे। और प्यारे बच्चों की सीईटी क्वालिफाइंग नेचर का होना चाहिए। अगर हम ये आवाज़ उठाएँगे ना तो हमारी मांग हो सकता है मान ली जाए। और केवल है ना एक जगह से आवाज़ उठाने से नहीं होगा, मैं कहता हूँ हरियाणा में हर जगह से आवाज़ उठनी चाहिए। और एक सभी प्यारे बच्चों से मैं कहना चाहता हूँ कि हम एक ज्ञापन है ना, एक तो क्वालिफाइंग वाला ज्ञापन सौंपेंगे, एक हरियाणा पुलिस की भर्ती है ना जो इतने टाइम बाद लटकी हुई है। देखो हमने पाँच अगस्त को भी ट्विटर पर कंपेन किया था कि हरियाणा पुलिस के बच्चों को मत सताओ, ज्वाइनिंग दो, हरियाणा कांस्टेबल ज्वाइनिंग दो। पाँच अगस्त की पोस्ट है। फिर दुर्गा शक्ति का ये ये भी हमने ट्विटर कंपेन किया था और परमात्मा की दया से बहनों को ज्वाइनिंग मिल गई। अब हरियाणा पुलिस में लगभग सात हजार बच्चे हैं ना, क्योंकि वो आ, मतलब जब दुखी होता है बच्चा तो वो किसकी ओर देखता है, या तो घर वालों की ओर या अपने अध्यापक की ओर देखता है। बहुत ज़्यादा बच्चे जुड़े हुए हैं, उनके रोते हुए मैसेज आते हैं, सर आप आवाज़ उठाओ, आवाज़ हमेशा उठाई है बच्चों और हम आपके साथ है। तो कल है ना सीईटी क्वालीफाइंग नेचर के साथ एक ज्ञापन हम और सौंपेंगे कि हरियाणा पुलिस की ज्वाइनिंग दो और 21 तारीख को परमात्मा करे आप सभी बच्चों की ज्वाइनिंग हो जाए। और मैं सभी बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा, आप जितने भी एमएलए को ज्ञापन सौंपने जा रहे हो ना, तो अपने साथ है ना दो ज्ञापन ले जाना, एक तो क्वालीफाइंग नेचर वाला और एक है ना हरियाणा पुलिस ज्वाइनिंग दो। उन बच्चों का जो लड़कियां आज से लगभग मानकर चलो नौ महीने पहले हरियाणा पुलिस का रिजल्ट आया था, तो घर वालों ने लड़कियों को बाहर जाने पर पाबंदी लगा दी कि मेडिकल में दिक्कत ना आए। तो उन बहनों का दर्द है ना वो बहुत ज़्यादा दर्द है। तो कल हरियाणा पुलिस वाले बच्चे भी इस मुहिम में आना, हम दो ज्ञापन सौंपेंगे, एक तो क्वालीफाइंग वाला और एक हरियाणा पुलिस ज्वाइनिंग दो। हम आपके साथ है, अगर आप साथ आए ना सभी बच्चे तो परमात्मा की दया से यही दुआ करता हूं कि 21 तारीख को ना ये चीज़ पॉसिबल हो पाए। और कल मैं ना मतलब साढ़े दस रेड स्क्वायर मार्केट है इस आ रहा हूँ। बहुत से बच्चों की कॉल आ रही थी, सर आप आ रहे हो क्या? बच्चों के लिए कोई भी अगर मूवमेंट होगा ना तो मैं ज़रूर आऊँगा। और जितने भी मतलब यूट्यूबर भाइयों से और पत्रकार से मैं मुहिम करूंगा कि इस मुहिम को ज़्यादा से ज़्यादा आप कवर करो और पूरे हरियाणा में इस मुहिम को हमें फैलाना है। हर जगह हमें है ना एमएलए और डीसी साहब को ज्ञापन सौंपना है। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा एक की बजाय दो ज्ञापन सौंपना। हरियाणा पुलिस की बच्चे है ना बहुत ज़्यादा दुखी है। तो कल साढ़े दस बजे मैं आपसे हिसार मिलूंगा। धन्यवाद बच्चों, जय हिंद, जय भारत।